जी नमस्ते, मैं हूं गौरांग पंडा, Panda Astrology में आप लोगों का स्वागत करता हूं। जय जगन्नाथ के साथ एक वीडियो। Tula Lagna, हमेशा की तरह ये संक्रांति से अगले महीने का संक्रांति तक का वीडियो और लग्न के हिसाब से इसको देखिए, ये राशि के हिसाब से नहीं है। और 14 मार्च 2024 से 14 अप्रैल 2026 तक का ये वीडियो और एग्जैक्टली 14 मार्च बारह बजकर छियालीस मिनट पीएम दिल्ली का मैंने टाइम लिया है। बृहस्पति बार है, संक्रांति का संक्रमण होता है इसी टाइमिंग में और उसी दिन का नक्षत्र है भरणी नक्षत्र शुक्र का। और ये एक से सेवेंथ हाउस जो होती है ये होती है आपका लग्न। यहां पर एक लिखा होगा, लॉ लिखा होगा, ए एस सी लिखा होगा, तो यही है आपका असेंडेंट Tula Lagna. वीडियो से पहले एक छोटा सा सूचना, बीते साल महाशिवरात्रि मार्च महीने में पड़ा था, कई लोगों ने अपने कंट्रीब्यूशन भेजे थे और मेरे साथ जुड़े थे लाइव वीडियो में। जैसे आप लोगों का नाम, राशि, लग्न और गोत्र के हिसाब से वाक्य और संकल्प कराया गया था प्रभु शिव जी के चरणों में। और माँ दुर्गा सप्तशती चंडी का हवन, होम, आहुति वो सारे दिन का प्रक्रिया ही था। आप लोगों का नाम, राशि, लग्न, गोत्र के हिसाब से संकल्प कराया गया था, वाक्य कराया गया था। इसी बार ये मार्च 8 तारीख को महाशिवरात्रि है। बीते बार Tula Lagna डाल नहीं पाया था, इसलिए ये डिक्लेरेशन भी किया था बाकी दूसरा वीडियो में। अब टाइम नहीं, आज हो गया 3 तारीख और 5 दिन बीच में, और 8 तारीख को कोई भी कंट्रीब्यूशन मनी ना भेजे, क्योंकि मैं किसी का फोन नहीं उठा पाऊंगा और वैसे पूजा में मैं बहुत टाइट में हूँ। अगर कोई किसी का इच्छा है तो बीते बार 200 रुपया कंट्रीब्यूशन भेजा रखा गया था, इसी बार 300 रुपया रखा गया एक नाम, राशि, लग्न और गोत्र के लिए। अगर परिवार में 3 जनों का, 2 जनों का भेजना तो इन टू, टू या 3 करना। जब पेमेंट करोगे तो ये नंबर है double nine three seven five six eight two double nine. ये गूगल पे का है, फोन पे का है, पेटीएम का है, इसमें पेमेंट करें। एंड ये व्हाट्सएप का है, इसमें एक स्क्रीनशॉट डालें ताकि इमीडिएट आपको सीरियल नंबर मिल जाएगा। उसी दिन फास्टिंग रखें, प्रभु शिव जी से कनेक्ट रहिए। सुबह 9 बजे से शायद शुरुआत हो जाएगा, शाम 4 बजे तक। बीच में अगर हो सकता तो फ्रूट जूस वगैरह आप पी सकते हैं। अगर विदेश में हो तो उसी हिसाब से, अगर टाइम रात का हो, बस भक्ति होना चाहिए।
ये था छोटी सी सूचना। अब वीडियो के ऊपर चलते हैं। Tula Lagna लग्न लॉर्ड आपका शुक्र है, बहुत बड़ा चेंजेस होने जा रहा है। शुक्र अभी आपका शनि के साथ फिफ्थ हाउस में है। हर क्रिएटिविटी एक्टिविटीज का आप जो ब्रेकडाउन पड़ गया था, यहीं पर शुक्र का होना ये चीजें को एक्टिव करना दर्शाता है। और ये शुक्र, मैं बोला था बीते बार कि forty days forty days forty days 120 दिन का इंतजार करे। अब फर्स्ट पड़ाव चला गया फोर्टी डेज, नेक्स्ट अब फोर्टी डेज और फोर्टी डेज, जैसे शुक्र कुंभ साइन को सात मार्च को एंट्री करेंगे और ये चौदह मार्च मतलब आज हो गया तीन तारीख, आज से चार दिन के बाद, और ये चौदह मार्च तक कुंभ साइन में शुक्र रहेंगे। शतभिषा नक्षत्र जो कि राहु का, और शनि ऑलरेडी शनि ऑलरेडी शतभिषा नक्षत्र में है। राहु यहाँ बेसिक प्ले रोल करता है। आपका जन्म पत्री में राहु कहाँ है? सिक्स हाउस में, इलेवन में, टेंथ में, तो बहुत पॉजिटिव, थर्ड हाउस में तो बहुत पॉजिटिव। राहु कहीं अगर आपका नक्षत्र सिद्धांत में विपद तारा में, प्रत्यरी तारा में, क्षम तारा में और बद्ध तारा में राहु का तीन नक्षत्र नहीं आता है तो आपके लिए राहु बहुत बेनिफिटेड है। अगर आता है तो उतना बेनिफिटेड नहीं। और आपका Tula Lagna के लिए शनि होते हैं योगकारक प्लैनेट, खुद शनि शतभिषा नक्षत्र में, लग्न लॉर्ड शुक्र आपका शतभिषा नक्षत्र में। बस राहु अगर अच्छा पोजीशन में है और राहु अभी ये सिक्स हाउस में, जितना चैलेंज का जगह है सिक्स, जितना लाइफ में ऑब्स्टाकल्स चैलेंज उसको कैसे पार करना, उसी घर में अभी राहु आपका ट्रांजिट में है। एंड इसी घर में सूर्यदेव, बुद्धदेव, राहु तीनों मिले हैं। और ये भाग्यभाव का अधिपति बुद्धदेव यहाँ पर नीच होते हैं। एंड ये बुद्ध सात मार्च को मीन साइन को जाएंगे, नेक्स्ट उत्तरा भाद्रपदा, नेक्स्ट रेवती सोलह मार्च को, फिर मेष साइन को चले जाएंगे आपका सेवेंथ को, फिर इसी घर में बकरी रहेंगे मेष साइन में, एंटर फिर से करेंगे बैकवर्ड्स मीन साइन को नौ अप्रैल को, एंड ये मीन साइन में फिर से फॉरवर्ड होंगे पच्चीस अप्रैल को। तो बुद्धदेव का इधर एंड उधर ये सिचुएशन यहां बनता है। बुद्ध यहां नीच का है, यहां उच्च का है। सो आपका भाग्याधिपति नीच का तो है, जब शुक्र यहां आ जाएंगे मीन साइन को इकतीस मार्च को, तो यहां एक विपरीत राजयोग बनता है। भाग्यभाव लग्नाधिपति, और अभी आपका लग्नाधिपति शुक्र शनि के साथ ये पीरियड ना गवाए, एक अच्छा मौका आपको मिल रहा है। वैसे अगर राहु है तो कुष्ठ रोगियों का दान करें, चप्पल, छतरी। एंड ये अच्छा मौका है ये रुद्राभिषेक में जोड़ने का, क्योंकि राहु रुद्राभिषेक में बहुत शांत होते हैं। सो, ये टाइमिंग बेटर प्रेफरेंस के लिए, और कोई भी एक्टिविटीज जो क्रिएटिविटी एक्टिविटीज आपका बंद पड़ा था, कहीं अगर आप संगीत की दुनिया में हो, फिल्म की दुनिया में हो, मेकिंग, ज्वेलरी मेकिंग, कुछ नया चीज इनोवेशन करने का दुनिया में हो, फिल्म लाइन का हो, तो ये टाइमिंग को आप हाथ से गवाए मत। आपका महादशा अंतर्दशा क्या चल रहा है बस उसी को देखें, खुद को सरेंडर कर दीजिए माँ की चरणों में। ये बेस्ट मौका है TULA Lagna के लिए। यहीं पर आपको अपॉर्चुनिटी मिल के रहेगा। अच्छा समय का सदुपयोग करना विज्ञता का लग्न के ऊपर आपका बृहस्पति का सातवां दृष्टि, बृहस्पति आपका थर्ड ऑल्सो सिक्स हाउस का, एंड ये बृहस्पति शनि से एस्पेक्ट का संबंध बनता है यहाँ, जो शनि की आपका लग्न लॉर्ड और फोर्थ एंड फिफ्थ का, तो यहीं पर बृहस्पति आपके लिए सिक्स का हो फिर भी बावजूद ये यहाँ बेनिफिटेड देंगे। और बृहस्पति यहाँ शुक्र का नक्षत्र में बिलोंग्स करते हैं, जो शुक्र की आपका लग्न लॉर्ड। कई सारे एंगल से देखा जाए आपके लिए बेनिफिटेड टाइमिंग है TULA Lagna. नेगेटिव क्या है? सेकंड हाउस मारक का है, सेवेंथ हाउस मारक का है, ये दोनों हाउस का लॉर्ड मंगल अभी आपका फोर्थ हाउस में है, एंड ये मंगल का सातवां दृष्टि में आपका टेंथ हाउस है, जो कि जॉब और प्रोफेशन, व्यापार, आपका कर्म क्षेत्र। ये सिचुएशन में गुस्सा को जितना हो सके उतना कंट्रोल में रखे, पेशेंस रखे, धीरज रखे। सामने वाला आपको नेगेटिव बात बोल दिया, इसका मतलब नहीं कि आपने बताए थे, कहे थे मेरे को देने के लिए, लेकिन आप देते नहीं हो। ये सब्जेक्ट को लेकर आप कहीं ऊपर लेवल तक आपका सोच को ले आओगे तो आपका नुकसान ही है। व्यापारी लगना है पेशेंस का, शनि आपका पेशेंस का कारक, योग कारक है। चुप रहिए, फिर मौका दीजिए। आज सामान सेल आउट हो जाएगा, रातों रात आप करोड़पति बन जाए, ये सोच मत रखिए। ये रखिए कि वो कस्टमर मेरे पास हमेशा होना चाहिए, अगर वो होगा तब तो ये कितने बार मेरे से लेकर जाएगा, उसी में मेरे को मुनाफा मिल जाएगा। मैं एग्जाम्पल के तौर पे बोल रहा हूं। तो ये होगा कैसे? आपको धीरज रखना, पेशेंस रखना, एंड एक्सपेक्टेशन तो रहेगा ही रहेगा। गुस्सा ओनली हाईली एक्सटालेशन पोजीशन में मंगल अभी ट्रांजिट कर रहा है, और ये मंगल खुद का नक्षत्र में, धनिष्ठा नक्षत्र में। सो सर जितना हो सके ये मंगल के ऊपर एक्सपेक्टेशन केतु का, जो कि बारहवां घर में है। पुलिस केस, कोर्ट कचहरी, बिना आत्मसंतुष्टि का रेनोन्सिएशन, बेडरूम, बेड प्लीजर, ये सारे चीजों में अभी प्रॉब्लम्स है। बारहवां घर का केतु, कोई फीमेल है वो अगर प्रेगनेंसी है तो डॉक्टर के सलाह मशवरा में कभी कॉम्प्रोमाइज मत कीजिएगा, क्योंकि ये घर काला पुरुष का कुंडली अगर बना दिया जाए तो शरीर से जितना सारे एग्जिस्ट चीजें होते हैं ये घर होए। शरीर में हम जितने सारे इनपुट करते हैं ये वृषभ राशि का है, वृषभ का। सो ये घर में केतु का होना तो शरीर से जितने सारी चीजें निकलता है, आप बेटर समझते हो। अगर कहीं ये टाइम ड्यूरिंग में डिलीवरी होने का टाइमिंग है तो डॉक्टर का सलाह मशवरा में कॉम्प्रोमाइज मत करें। अगर बच्चा के लिए प्लानिंग करना तो आपका जन्म पत्री को पहले देखिए कि दोनों का साइमल्टेनियसली कितना प्रेफरेबल है, नहीं तो जब मंगल आ जाएंगे यहां, फिर मंगल आ जाएंगे यहां, यहीं से मंगल का आठवां दृष्टि में केतु आ जाएंगे, ये ऑपरेशन आबोर्ट होने का चांसेस, जो डॉक्टर लोगों का सीजरिंग में जो वेपन्स लगता है ना, शार्पेंड वेपन्स, ये घर है। ये मंगल ही यहां पर मार्केट्स ये ट्रांजिट में यही बताता है। जब यहीं पर है तो ठीक है, कुछ सुधार है, लेकिन चौदह के बाद पंद्रह को आ जाएंगे। आठवां दृष्टि में बारहवां घर, फिर से मंगल यहां जाएंगे, सातवां दृष्टि में आपका बारहवां घर। सो पेरेंट के लिए ये टाइमिंग ठीक नहीं। आपका महादशा अंतर्दशा क्या है, वो जो टेस्ट ट्यूब बेबी क्या बेबी क्या क्या कुछ होता है, सोच समझ के कीजिए। अगर ज्योतिष में आपका विश्वास नहीं तो टोटल आप यू आर फ्री हैंड. देखो ज्योतिष कैसा काम करता है, देखो देखिए ज्योतिष कैसा काम करता है। क्या करें, अभी तक हिंदी में सुधार नहीं आया। कल किसी मित्र ने लिखे थे, अरे यार तू क्या बोलता है, मेरे को कुछ समझ में नहीं आता है, इनसे क्या बोलूं। अरे यार तू कम से कम समझने को कोशिश करे, मैं अनपढ़ गवारा हूं, अब मैं हिंदी में कुछ जानता ही नहीं हूं। ये वीडियो के माध्यम से वो मेरा हिताकांक्षी को मैं बता देता हूँ, हजार बार शायद सारी मंगाए कि मेरा हिंदी उतना परफेक्ट नहीं है, कैसे बोलता हूं मत देखिए, क्या बोलता हूं उसी को ही देखिए। <clears throat> ये कॉम्प्लिकेशन, केतु बारहवां, मंगल का ट्रांजिट, और बृहस्पति जब अप्रैल 30 के बाद आपका एट हाउस को आ जाएंगे, ये एट हाउस ये भी सेवन से सेकंड एक्सटेंशन, चीजें को फैलाना बढ़ाना, एंड एक खोज का दुनिया, एक रिसर्च का दुनिया। और यही से बृहस्पति का दृष्टि एक दो तीन चार पांच आपका केतु के ऊपर पड़ेगा। गुरु चंडल दोष तो बनता है, लेकिन कई सारे पॉजिटिव योग भी यहां बनता है। सो चाइल्ड प्लानिंग के लिए टाइमिंग उतना परफेक्ट नहीं है। आप किसी वेल एजुकेटेड ज्योतिष से सलाह मशवरा कर सकते हैं। ओनली गायनोकोलॉजिस्ट डॉक्टर की बातों पर आकर कोई भी रिस्क मत उठाए। कहीं अगर सक्सेस हो गया तो ठीक है, कहीं अगर वो आवट तक बात चला जाएगा तो इसमें बच्चा को डेंजर, माँ को भी डेंजर। ओके, राहु सूर्य आपका सिक्स हाउस में वो जाएंगे चौदह अप्रैल के बाद, जो होती है महाविषुव संक्रांति, हमारे यहाँ पणा संक्रांति कहते हैं, हनुमान जयंती, बहुत पावन दिन है उसी दिन, अगले महीने का वीडियो में मिल जाएगा। उच्च का हो जाएंगे सूर्य बृहस्पति के साथ, जो कि आपका इलेवेंथ हाउस का ओनर, अगले वीडियो में बताएंगे। सो मंगल के लिए अभी बेस्ट रेमेडीज आपके लिए है Hanuman Chalisa, best remedies, easy method. अगर उससे ऊपर जाना इच्छा है आपका तो आपका नाइन्थ हाउस को चलते हैं। ये घर है बुद्धदेव का, एंड बुद्धदेव का इष्ट देवी होती है त्रिपुर सुंदरी, जो कि दस महाविद्या में से बाला त्रिपुर सुंदरी। उनका ध्यान, कवच, अर्गल, हृदय स्तोत्र, पूजा, प्रार्थना, कुछ भी आप कर सकते हैं, जो कि परशुराम जी का इष्ट देवी थे बाला त्रिपुर सुंदरी। त्रिपुर भैरवी नहीं है, त्रिपुर सुंदरी है। एंड अगर ये पूजन में करोगे जाप विधि ऐसा क्या कुछ, उससे पहले कुंजी का स्तोत्र करें, क्योंकि दुर्गा सप्तशती में जो सात सौ मंत्र है सब कीड़ित है, सो उत्कीर्णन करना पड़ेगा। ये कई सारे प्रोसेस है। तो बेस्ट वे नवार्ण कीजिए, अगर नहीं कर पाओगे तब तो सिद्ध कुंजी का स्तोत्र एक बार दिन में करें, एक बार हनुमान चालीसा करें। हनुमान चालीसा मंगल के लिए बहुत बेस्ट है। एंड जो आग से रिलेटेड चीजें काम करते हैं जो लेबर्स, जैसे फोटोग्राफी, जैसे एक्सरे, जैसे वो जो वेल्डिंग का सब होता है, जैसे फायर ब्रिगेड में जो लोग काम करते हैं, उनके लिए कुछ कंट्रीब्यूशन करें, उनको खाना प्रेम से दे, कहीं शाम का टाइमिंग चार बजे का नाश्ते का टाइम, ऐसे बस प्रेम से। कभी कभार लाल कलर का, लाल मतलब बिल्कुल लाल नहीं है, जो हनुमान जी का कलर होती है उसी कलर का, कितने स्टाफ से कितने बच्चे हैं वो दुकान में, उतना कैप्स ले लीजिए, वो जो मंकी कैप्स होते हैं उतना रुमाल ले लीजिए, अगर ज़्यादा पैसा है तो उतना शर्ट्स दे दीजिए। यही करे, हनुमान चालीसा करे और हमेशा जीवन भर बाला त्रिपुर सुंदरी, त्रिपुर सुंदरी का मंत्र आपके लिए बहुत अप्रोप्रिएट है। Tula Lagna व्यापारी लग्न है, बैलेंस तराजू। किसी ने मिस्टेक किया, चाहे वो अपना पप्पा होना क्यों, बोल नहीं सकता, लेकिन सोच में ही आएगा कि आपने मिस्टेक किया। वो बैलेंस मेंटेन करता है व्यापारी। सो कोई रूठ जाए, ये Tula Lagna नहीं चाहता है, क्योंकि वो ठीक रहेगा तब तो रिश्ता चलेगा। व्यापारी का सिम्टम्स इसी में है। अगर आपका लगना जा रहा है बहुत ऊंच को, हाँ तो सिक्स है, हाउस सिक्स है, लेकिन बहुत ऊंच को, यहाँ नीचभंग राजयोग होता है आपका भाग्य भाव का शुक्र यहाँ हाईली एक्सटालेशन, कहीं से ईएमआई पे अगर गाड़ी खरीदने का था, कार वगैरह बाइक वगैरह, ये मौका आपको मिल जाएगा। कहीं से घर का रिनोवेशन, कुछ जो सजावट बाकी था, घर को कुछ इलेक्ट्रॉनिक्स सामान लाने को था लेकिन आ नहीं पा रहे थे, ये टाइमिंग आपके लिए मौका देगा। अब चलते हैं लग्न से चंद्रमा का जो डेली ट्रांजिट, इसको आप क्या बोले, राशिफल तो नहीं, इसी हिसाब से आप डे टू डे वाइज देखें ये कितना अप्रोप्रिएट होता है, कमेंट सेक्शन में लिखिएगा। अगर वो अप्रोप्रिएट नहीं होता है तो मना कर दीजिए, बस इसको ओमिट कर देंगे। जिस दिन संक्रांति होता है उसी दिन यानी चौदह मार्च को चंद्रमा वृषभ राशि में है, जो कि शुक्र का घर, लेकिन आठवां घर। यहीं पर चंद्रमा बहुत खुश होते हैं, यहीं पर चंद्रमा बहुत खुश होते हैं। सत्रह तारीख को मिथुन को जाएंगे तो सोलह तारीख तक ये आपका इसी घर में रहेंगे। सो इसी घर के ऊपर मंगल आ जाएंगे, यहीं पर, यहीं से चौथा दृष्टि मंगल का आ जाएगा। फिफ्थ से चौ आठ, मतलब फिफ्थ हाउस को मंगल आ जाएंगे, यहीं से चौथा दृष्टि। तो कहीं से चिड़चिड़ापन स्वभाव तो रहेगा, एक अनएक्सपेक्टेशन गेन कहीं से आएगा जो कि आपने सोचा नहीं था। एक टीक देता हूं, एक क्रॉस भी देता हूं।
सत्रह तारीख चार बजकर बीस मिनट सुबह मिथुन साइन, जो कि भाग्य भाव, ऐसे कोई मालेफिक प्लैनेट का दृष्टि नहीं है, सो भाग्य की गुणवत्ता पर दिन जाएगा, राइट मार्क देता हूं। कर्क साइन 19 मार्च एक बजकर सैंतीस मिनट पीएम, दसम जॉब प्रोफेशन का, और राहु का पांचवा दृष्टि, मंगल चले जाएंगे यहीं पे। तो कहीं अगर सारे दरवाजा बंद है ना, एक लास्ट दरवाजा का रास्ता राहु आपको दिखा देंगे। अगर राहु आपका संपत तारा में, साधक तारा में, मित्र तारा में और अतिमित्र तारा जोन में आते हैं तो, क्योंकि राहु यहीं पर जो पोजीशन में है ना किसी से एक्सपेक्टेशन रखते हैं, सो खुद पे खुद इंडिपेंडेंट है। इसी हिसाब से एक टिक एक क्रॉस देता हूं। सिंह साइन 22 मार्च इलेवेंथ हाउस, शनि का सातवां दृष्टि, पैसा तो आएगा कहीं से, बृहस्पति का पांचवां दृष्टि, लेकिन इतना इजी मेथड में नहीं, दिमाग को यूटिलाइज करना पड़ेगा। एक टिक और एक टिक, लेकिन एक क्रॉस देता हूं। कन्या साइन केतु के साथ ग्रहण दोष 26 मार्च को, और यहीं से ये तीनों प्लैनेट का सातवां दृष्टि, बारहवां घर है आपका। चंद्रमा केतु ग्रहण दोष, कहीं चंद्रमा आपका पोजीशन क्या है, टेंथ हाउस में है, लग्न में है, फोर्थ में है, फिफ्थ में है, तो कई लिहाज से चंद्रमा आपको बेनिफिटेड रिजल्ट देंगे। लेकिन ये जो ट्रांजिट का हिसाब से ट्वेल्व हाउस एक्सपेंडिचर कराएगा, ना हो किसी डॉक्टर रिलेटेड ना हो, इसको क्रॉस देता हूं, लेकिन जीत जाओगे, विन करोगे, हारोगे नहीं। तुला साइन 27 मार्च, बृहस्पति का सातवां दृष्टि लग्न में आपका चंद्रमा हमेशा ही अच्छा होता है, और वैसे कोई मालेफिक का दृष्टि अभी नहीं है, अच्छा जाएगा, डबल टिक देता हूं। वृश्चिक चंद्रमा का नीच का जगह सेकंड हाउस है आपका, और राहु का नौवां दृष्टि, पैसा कहीं से आएगा। राहु अगर कहीं कंफर्ट जोन में आपका, मैं बार बार कंडीशन को बताता हूं, आपका जन्मपत्री में आप देख लीजिए, राहु बहुत मायने रखता है, बहुत रोल करता है ये कलयुग में, बहुत रोल करता है। छाया ग्रह है, लेकिन इंपैक्ट कलयुग का जैसे कोई अपना लोगों के ऊपर कहर बरसाने के लिए, चाहे वो पॉजिटिव एंगल में हो चाहे वो नेगेटिव एंगल में हो, ये राहु ही है, सेकंड में शनि। सो, इसी हिसाब से देखे, अगर राहु ठीक है तो आपके लिए ठीक जाएगा। धनु साइन बृहस्पति का नौवां दृष्टि, और ऐसे कोई मालेफिक का दृष्टि नहीं है। थर्ड हाउस आपका कम्युनिकेशन भाई बहन का ठीक जाएगा। मकर साइन 3 अप्रैल यहां खाली है और केतु का पांचवा दृष्टि, मन में जो खुशी उसी में कुछ अभाव, मायूसीपन। फिर उसके बाद शनि के साथ पांचवा ट्रांजिट करेगा जो कि कुंभ साइन, यहां 20 दोष बनेगा 5 अप्रैल। एंड तब शुक्र, शनि और चंद्रमा हो जाएंगे आपका फिफ्थ हाउस में। वो डेट को थोड़ा ब्रेक कर दीजिए, कोई भी क्रिएटिविटी एक्टिविटीज करने अगर आप जा रहे हैं तो उसके बाद कीजिएगा। कब? ये 7 के बाद करें, 9 तारीख को करें। कुंभ साइन शनि के साथ 20 दोष, ये ठीक नहीं। मीन साइन राहु के साथ ग्रहण दोष, ये भी ठीक नहीं। क्रिएटिविटी एक्टिविटीज मत करें। जब यही घर ट्रांजिट करेगा तो क्रेडिट मत करें। जब मेष साइन को आएगा तब केसरी योग बनेगा, लग्न को डायरेक्टली एक्सपेक्टेशन करेंगे, ये आपके लिए बेनिफिटेड फायदेमंद होगा। ट्रिपल टिक देता हूं। फिर उसके बाद वृषभ वही 8वां घर, कहीं से अनएक्सपेक्टेशन गेन, उस टाइम कई प्लैनेट्स चेंजेस हो जाएंगे, शुक्र आ जाएंगे। तीसरा दृष्टि खुद का घर को शुक्र का, कोई फीमेल साइड से ससुराल हो सकता, लॉ साइड हो सकता, गर्लफ्रेंड हो सकता, कोई फीमेल साइड से क्या कुछ ऐसे प्रेजेंटेशन, गिफ्ट या कुछ एक टिक। मिथुन साइन 13 अप्रैल बारह बजकर चौवालीस मिनट, नाइन्थ हाउस, कोई मालेफिक का ऐसे दृष्टि नहीं है, भाग्य भाव की बलबूते पर आप चलेंगे, ठीक जाएगा। और कर्क साइन 15 अप्रैल टेंथ हाउस, 1 2 3 4 5 राहु का पांचवा दृष्टि, वही बोला ना, राहु अगर आपका कंफर्ट जोन में है तो जॉब एंड प्रोफेशन में ऐसा कुछ दिक्कत नहीं है। ये एक छोटा सा वीडियो, ये सूचना फिर से दोहराता हूं, 8 मार्च, आज 3 हो गया, 5 दिन बीच में, एंड 8 मार्च को कोई भी कंट्रीब्यूशन या ऐसे कुछ मैसेज इसी नंबर पे मत लिखिए, मैं उठा नहीं पाऊंगा। जो भी करना 7 तक अगर आपका मन में है, नहीं करना तो ठीक है, धन्यवाद। कंट्रीब्यूशन ना करना या जुड़े नहीं रहना या ठीक है। आज के लिए इतना। जय जगन्नाथ। सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामया, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुःखभाग् भवेत्। जय जगन्नाथ। विदाई दीजिए, फिर मुलाकात होगा अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्ते।